जय ही इंद मेरे प्यारे साथियों CICAPSA LDC एकजम सक्सेस में आप लोग सभी को most welcome जैसे की आप जानते हैं हम लोग कम से कम चार दिन बाद हम लोग आके एक क्लास ले रहा है चार दिन आप लोग को छुट्टी दिया गया था जो बंगाल में जो हमारा दुरगा पूजा होता ह उस कारण से क्या था हमारा पूरा कोचिंग सेंटर बंध था तो अप लाइन में आभी भी क्लास बंध है मगर ओन लाइन में क्या है आप लोग को एकजम को ध्यान में रखते हुए आज हम प्रेक्टिस सेट नंबर आपका जो मिक्स कोस्चन प्रेक्टिस सेट नंबर 29 हमारा टीम ने बहुत सारा आप लोग लिए प्लैनिंग सोचे है तो उस प्लैनिंग का क्या है जैसे देखिए आज आपका 29 नंबर जो प्रेक्टिस सेट इसमें मैं 40 कोश्चन लेका आया हूँ तो यह आपने प्रेक्टिस कर लिए होंगे यह तो देखिए यह 29 के बाद और तीम दिन प्रेक्टिस सेट लेके आपका 30 प्रेक्टिस सेट का क्या कर देंगे 10 दिन में हम कर देंगे और 10 दिन में रिविजन जैसे कम्प्लीट हो जाएगा उसके बाद हम लोग क्या करेंगे जो सब्सक्राइब भी एक क्लास लेके आएंगे उसमें आपका 1000 प्लस का कोश्चन रहेगा है आपको बहुत अच्छा आपको मतलब एक जम के लिए एक आठा सबित होगा उसके बाद मेराथन ग्लास लेकर आएंगे बाकी आपका ये math हो गया, English का तो चल रहा है, English का one word हमने complete कर देंगे, उसके बाद EDM, phrases, synonym, antonyms, PQORS, सब कुछ एक साथ में करा देंगे, और ऐसा करते हुए हम एक target रखेगी, एक महिना का अंदर अंदर आप लोगों का सब complete करा देंगे, complete कराने के बाद क्या करेंगे, मत मतलब ये है किसे छुटी को छोड़के, या लीव को छोड़के, तीस दिन का अंदर आपने courses करेंगे, complete करने का देंगे, उसके बाद सुरी practice होगा, तो चलिए, अभी class को सुरू करते है, हाँ, एक message है, जैसे ये जो 29 number, जो class है, ये सभी के लिए है, तो जिनो ने हमारा टीक है, बाकी देखिए, कैसे जोड़ना है, उसका बारे में इसमें एक message दिया हो, कि जदी आप हमारे साथ telegram paid course में सामिल होना, चाते हैं, तो नीचे दिये गया है, नंबर पे संपर्क करें, अर्थत इस नंबर पे संपर्क करके, जो 9735707267, इस नंबर में call करके भी जू नंबर पे है, इसी नंबर में क्या है, आपका नाम और आपका telegram नंबर देखे भी आपको बोल देने से आपको जोड़ दिया जाएगा, तो यह process है, तो चलिए, आभी क्या है, हम लोग class को सुरू करते है, यसे class आज का क्या है, जिसे सभी जानते है कि हमारा class चलता है bilingual, त सबसे पहले जो आपका question है, आपका reasoning का question है, तो देखे, क्या बोल रहा है कि select the related word from the given alternative, और दिये गया बिकल्प में से सम्मंधित सब्दों को चायन करे, तो देखे, इंग्लिस बालों के लिए इसमें इंग्लिस में दिये है, और हिंदी बालों के लिए क्या है, नीचे देखे, ये एक medium size हमने कर लिए, सबी को इसमें आपी दिखाई देगा, तो देखे, थोड़ा सा दिकत हो सकता है आप लोग, ये देखे, सबी को दिखाई देगा, तो देखे, फास्ट बाला question क्या बोल रहा है, बोल रहा है, कोल, कोल का आर्थ होता है, हिंदी में बोलता है कोईला, कोईला किस से संबंदी थे, गर्मी और तथ हीट से संबंदी थे, कोईला से क्या, कोईला जलाने से क्या होता है, आपका हीट पैदा होता है, तो वाक्स, वाक्स का मतलब होता है मोम, तो मोम को जलाने से क्या पैदा होगा, मोम को जलाने से आपका क्या पैदा होता ह तो आपका option C, light आपका क्या हो जाएगा, आपका answer हो जाएगा, ठीक है, क्या है जैसे हम लोग जानते है, coal barn for producing heat, same way क्या है, wax barn for producing light, मतलब जैसे coal को जालाने से क्या होता है, heat पैदा करता है, वैसे मोम बाती को जालाने से क्या होगा, मोम को जालाने से क्या होता है, light पैदा करत तो यह option C आपके लिए answer हो गया, ठीक है, अभी देखिए, उसके बाद 2 number question में चलते हैं, क्योंकि आज क्या है आपका question, 40 question लेके आए, तो आपको पता है कि 40 question करने में आपको time लग जाएगा, इसलिए हम थोड़ा speed को भी maintain करेंगे, देखिए, आपको इसमें क्या बोल रहा है बोल रहा है, आपका same question है, यह analogy संबंदित question है, जैसे first वाला question था, analogy यह भी same है, बोल रहा है इस देखिए, squinned eye, ठीक है, मतलब क्या जैसे भूंगापन, मतलब जो squinned होता है, क्या होता है, जैसे किसी का आख होता है, जो उसका तीर्चा होता है ना, तो उसको बोलता है, उस संबंदिते हैं, आपको पता है, कि हम लोग जो हाथ है, हाथ से क्या करता है, हाथ से हम लोग किसी चीज को निचूरते है, मतलब जो नोखुन suggestion निचूरते है, तो नोखुन इसमें है नहीं, तो हम लोग का क्या option हो जाएगा, हम लोग का इसमें option हो जाएगा, हाथ, तो हम लोग opposite word English में जानते हैं जो English का opposite word S क्या होता है S का opposite S होता है तो उसमें क्या बोल रहा है कि आपको बोले D किस से संबंदित होगा तो D का opposite क्या है हम लोग जब याद करे थे तो एक चीज याद करे थे कैसे A to Z B से हम लोग क्या करे थे B से Y C क्या है CW मतलब CW क्या क्रूक से हम लोग याद रखे D से क्या रखे थे C से 6 6 अच्छा ये आपको लोग जैसे रखे थे किस में C से X हुआ था और D से W D से हम लोग रखे थे कि D का opposite क्या होगा Y होगा तो आपको पता लग गया कि D का जो opposite होता है और Y होता है तो आपका option B आपका answer हो जाएगा तो एई चीज आपका हो गया आप देखे चान नमर question क्या बोल रहा है चान नमर question बोल रहा है जैसे देखिए PUT PUT related क्या है Q Q भी U तो same आपको T कीस से संबंद देखे और जैसे आपको देखिए PUT से हम लुग इसको करने का तरीका कैसा है जैसे PUT से हम Q भी भी धामने 17 P होता है 18 U होता है 21 और T होता है 20 अभी देखिए यह कैसा बन रहा है इसमें बन रहा है Q Q का मतलब होता है 17 हमको एक चीज बतला गया कि सभी में एक एक प्लास हो गया तो उसी हिसाब से देखे टी एक प्लास करेंगे तो टी से एक प्लास करेंगे तो टी से एक प्लास के बाद क्या होता है एक किस में तो बीस हो गया तो एक किस में क्या हो गया आपका यू ए आपका फाई हो गया इस म नमबर कोश्चन का एंसर अभी देखिए पांच नमबर कोश्चन क्या है पांच नमबर कोश्चन है बोल रहा है कि जैसे W, D, W, H से क्या बन रहा है W, D, S उसी तरह F, U, L से कैसे मतलब क्या बनेगा जो चार ओप्षन दिया हुआ इसमें चार ओप्षन से कौन सा बनेगा तो एक चीज धियान दीजिए डी का इपोजित W होता है, W का इपोजित D होता है और H का इपोजित S होता है जैसे हम जानते है कि जैसे आपको यह समझ लेजी कि आपको याद नहीं है कि एप का opposite क्या होता है तो हम लोग जानते है कि दोनों opposite वाट जो होता है उसका जो sum करेंगे ना तो 27 होगा तो यह हमारा 6 है तो 21 आपका क्या हो जाएगा 6 के साथ कितना plus करेंगे कि हमारा 37 हो जाएगा तो 6 के साथ 21 plus करने से हमारा 37 हो जाएगा तो एक चीज़ पतल लग गया कि हमारा जो एप का opposite क्या होना चाहिए यू होना चाहिए कि 21 क्या होता यू के बोरावर है तो देखिए इसमें आप smart work करते हुए answer इसमें एप के साथ दे लग ले का opposite BE होता है तो अपका opposite O हो जाएगा तो आपका उपसे नहें आपका 5 नंबर का answer हो गया ठीके अभी देखिए अभी6 नंबर क्यों में क्या बोल रहा है छे नमबर कोश्चन में बोल रहा है देखिए बोल रहा है कि दिये गया बिकल्प में से बो सब्दों चुनिए जो दिये गया सब्दों के अच्छार का प्रोग करके नहीं बनाया जा सकता है तो आभी देखिए 6 नंबर question में क्या है कि बोल रहा है ये जो question ये जो आपका जो वाड दिया गया है इस अक्सर से जो आपका नहीं बनाया जा सकता है चारों में से कौन सा है तो देखिए सब से पहले क्या करना इस question को दो बढ़ लीजिए जैसे क्या बहुआ है Им-passenable सबसे पहले आपको क्या देखना है सबसे पहले आप एक चीज़ को ध्यान दीजिए कि आपने तो सभी ने क्या कि मैं सभी को ڈाल दिया था question तो सभी ने क्या साइध इसको कर लिए होंगे तो इसको करने का जैसे process क्या है कि जैसे साधरन process होता है ना process क्या है तो एक चीज देखिए आपको इसको पढ़ेंगे ना तो देखिए impossible impossible यह लग रहा है कि ऐसा award देखिए इसमें से है क्योंकि I am भी है पी बी भी है एसे भी है अब एक बार क्या करना है question को करने से पहले चारों में से ना अब गार एक बार एक बार आँख मिला लिजे कि ऐसा कोई award है जो इसमें अलग लग रहा है तो आपको पता लग जाएगा option C में देखिए एक जाएगा मैं भी दिया हुआ है जो भी इसमें है नहीं तो आपको पता लग गया कि एक ऐसा award है जो option C का कि जो इंपेसिब करके दिया हुआ है यह आपका क्या है आपका सही answer बैठ जाएगा क्योंकि देखिए ऐसा भी होता है कि हम हर एक वार्ड को मिलाते जाएंगे करते जाएंगे इसमें हो सकता है मगर हम लोग को क्या करना है smart work करना है तो smart work करते होए option C को answer देते होए निकल जाना है अभी देखिए सेम आपका क्या है साथ number question साथ number question भी आपको क्या बोल रहा है कि इसको प्रोग करके नहीं बनाया जा सकता तो देखिए क्या indeterminate में एक चीज आप बढ़िया से ध्यान दीजिए तो देखिए indeterminate में कौन सा ऐसा word है कि आपको थोड़ा बहुत डाउट हो रहा है तो कि मेरा जो option B है मेरा option B मेरा answer हो जाएगा ठीक है तो उसके बाद देखिए हम लोग next question में चलते देखिए next question में art number question में क्या बोल रहा है देखिए इसको ध्यान से पढ़िएगा नहीं तो इसमें भी आप धोका खा जाएंगे इसमें बोल रहा है कि सब्दों को प्रोग करके बनाया जा सकता तो देखिए same में बताऊंगा smart work करना है आपको operation operation में जो बनाया जा सकता है ऐसा word कौन सा है तो देखिए सबसे पहले जैसे इसमें एक word आपका नीचे चला गया तो मैं हम थोड़ा क्या है थोड़ा और चोटा कर लेते देखिए इसमें क्या है operation में C आ गया तो यह आपका answer होगा नहीं option A उसके बाद देखिए इसमें आपका क्या है double T आया तो यह भी नहीं होगा option का देखिए OPTION यह आपका क्या बनाया जा सकता है क्योंकि nation में double N है जो double N इसमें है नहीं तो आपको पतला गया option C आपका answer हो जाएगा ठीक है अभी देख international से तो देखिए इसमें आपका international का देखिए international का जो आप करेंगे किस तरह से करेंगे देखिए आपको सबसे पहले ना आप इसमें आजाएगे देखिए U है इसमें तो आपका यह answer होगा नहीं ठीक है उसके बाद देखिए इसमें आपका ऍयेम आपका किस जयगे में option B में देखिए जो aim दिया हुआ है इसमें आपका एम है नहीं उसके बाद टार्मिनेट में भी aim है जो इसमें है नहीं मगर देखिए उसके बाद आपका बैच गया option D तो आपका पता है कि option D आपका answer हो गाए और करके भी देख लिजिए कि option D आपका answer है तो smart order करते हो हम लोग आगे बढ़े जाएंगे अभी देखिए 10 number question क्या है 10 number जो question है 10 number question है आपको बोल रहा है कि fill in the blanks का बोल रहा है कि diamond necklace watch देखिए देखिए necklace का जो मुल्य का बारे में बात हो रहा है तो distance आपका क्या होता है जो रास्ता का दूरी का बारे में बात होता है long भी same दूरी का बारे में बात होता है very much भी आपका मतलब एक अलग type का आ गया मगर far far क्या है देखिए फार किस अर्थ में यूज होता है पता है फार टू आ गया ना तो फार टू क्या होता है मार्च भेरी मार्च मार्च भेरी मार्च का अर्थ में तो मार्च में तो टू मार्च होता है ना मार्च टू मार्च का अर्थ में फार का यूज होता है तो आपका option D इसमें फार आपका यूज हो जाएगा अब देखिए एगार नमबर कोश्चन क्या है बोल रहा है था employee did not dash to the argument of the manager तो ये क्या हो सकता है तो देखिए ये आपका जो आपका देखिए employee ने क्या है देखिए ये आपका answer होगा concept क्योंकि बोल रहा है था employee did not did not concept concept का अर्थ क्या होता है सुनिए सबसे पहले concept का अर्थ होता है कि हार ना मानना ना जुकना मतलब सिकर करना ठीक है माल लेना मतलब इस अर्थ में जिसे हार मानना ठीक है मैं आपका बोल रहा हूँ जिसे हार मानना जुक जाना ठीक है और सिकर कर लेना माल लेना इस अर्थ में क्या होता है तो आपका इसमें जो सही answer होता है वो आपका option C होता है क्योंकि देखिए ता employee did not मतलब एक जो करमचारी ओर कभी नहीं जुखता है at the argument of the manager manager का argument का ओपर ठीक है तो यह आपका सही हो जाएगा answer option C अभी देखिए बारा नमबर question में क्या बोल रहा है in आपको इसमें synonym सम्मंदित question बताना है सही meaning बला तो इन का आर्थ होता है जैसे कोई सराइकाना या hotel तो option A आपका answer हो जाएगा वोगी building मतलब घर हो गया flat मतलब जो रहने का घर हो गया society मतलब जो समाज को बोलता है तो आपका option A इसका answer हो जाएगा उसके बाद देखिए उसके बाद 13 number question क्या है देखिए इसमें कितना number question था आपका 12 number तो 13 number question क्या है तेरा number question बोल रहा है diligent ये भी same meaning बला diligent का आर्थ होता है कि जो बहुत ज़दा महनती हो आपका हो गया अभी देखिए 14 number question भी same meaning बला question है क्या बोल रहा है देखिए फैटल फैटल मतलब क्या है जो मरने सम्मंदित को बोलता है फैटल जो घातक तो deadly आपका option A आपका deadly जो है आपका answer हो जाएगा तो sorry क्या है आपका थोड़ा बहुत minimize हो गया sorry minimize हो जाने के लिए ठीक है अभी देखिए फैटल में आपको इस पताब क्या फैटल का जो आपका option A आपका answer हो जाएगा ठीक है अभी देखिए 15 number में सेम आपका लगभंग meaning मतलब आपका synonym सम्मंदित question पूछे है टॉसिक्स टॉसिक्स मतलब होता है कि जो पोईजनास या बिसक्त बोलता है जो बीजा नुबाला मतलब एक चाइप का जो जहरीला जहरीला को बोलता है तो इसका आपका option B आपका answer हो जाएगा ठीक है उसके बाद देखिए 16 number question में आपको PQRS सम्मंदित question आपको बोले है देखिए ये question को आपको एक चीज पता लग जाएगा सबसे पहले आप इस question को करने से पहले आप चला जाएए आप option में एक option में देखिए इसमें R, P, Q, S अर्थत आपको एक चीज पता लग जया कि मैंने एक option को फास्ट बाला option को पैचान लिया तो हमारा पूरा question हो जाएगा तो आपको पता है कि कोई भी sentence में पहले सबसे पहले noun होता है या subject होता है या करता होता है तो इसमें आपको करता या noun या subject को ढूंड़ना है तो देखिए इसमें आप R में आ जाईए मोहन लाल मोहन क्या है मोहन लाल क्या है मोहन इसमें देखिए ये मोहन लाल है इसको मोहन लाल लिख लिजेगा मोहन लाल क्या है ये एक आपका नाम है तो नाम क्या कभी भी होता ह और आपको पता लग गया कि आर आपका सबसे पहले होगा तो आपको और आगे देखना ही नहीं है आप question को मिलाते हुए आप खुद से कर लीजिएगा answer इसमें आपको R किस में है option A में है तो आपको answer देते हो है आगे बढ़ जाईए ठीक है उसके बाद देखिए उसके बाद देखिए 17 number question क्या है 17 number question बोल रहा है opposite word समंदित question है देखिए wholesale wholesale मतलब ऐसा दोकान होता है जहां पे आदमी 18 समान लेते और कम rate में मिलता है और सथ 18 समान जहां पे बेचता है और इसमें देखिए जो retail होता है क्या होता है जहां पे खुचरा मतलब कम समान एक दो समान बेचता है तो उसको बोलता है retail rebate का मतलब हो गया छूट discount का मतलब भी हो गया छूट और concession का मतलब भी हो गया छूट तो ये आपका तीनों का चूट से सम्मन दित है ठीक है उसके बाद देखिए आपका opposite word क्या है adversity देखिए जो adversity जो होता है न ये आपका adversity का जो meaning है आप लोग खुद से बताईए कोमेंट दर के कि adversity का जो आपका meaning क्या होता है देखे, adversity का meaning जो होता है बिपोत्ती या दुर्भाज्य या गरिवी इसको बोलता है adversity तो इसी का जो opposite word आपका जाएंगे न तो आपका opposite word हो जाएगा prosperity prosperity क्या है आपका option A answer है क्यों answer है prosperity क्योंकि prosperity का हिंदी meaning है समिर्धी, सोभाज्य, प्रताप या खुसाली, बाकी anger का मतलब क्या हो गया जो आपका गुसा करने वाला है, humanity मतलब जैसे जो मानुगद्दा, ठीक है बाकी तो आपका पता लग गया कि मेरा option A answer होगा, बाकी ये आपका humbleness humbleness का मतलब जैसे किसी से humble बोलता है humble request करना, humbleness नेस का लग जाने से क्या होता है ये क्या आता है, noun noun बन जाता है, ठीक है उसके बाद देखिए, 19 में क्या है 19 नंबर question भी opposite word का है arrogant तो arrogant का मतलब क्या है arrogant का मतलब होता है अभिमानी, अहंकारी, घमंडी या हटी, उसको बोलता है arrogant तो इसका जो सही meaning बैठ जाएगा आपका modest modest का मतलब होता है किसी को बिनित बोलता है बिनित निवेदान है वालाब निवेदान सालिन, बिनम्रा, नम्रा, बिनाईपूर्ण इसको इतना को modest को बोलता है अभि देखिए, selfish मतलब जो आपका होता है, सार्थी होता है proud मतलब जो ओ भी selfish का मतलब synonym समझ सकता है ठीक है, तो आपका option A इसका 19 का answer हो जाएगा अभि देखिए, 20 number question क्या है 20 number का question है authentic, authentic का जो इका opposite word पूछे, authentic मतलब होता है original, तो देखिए इसमें option B जो है false आपका answer हो जाएगा क्योंकि false मतलब duplicate अभि देखिए, real क्या हो गया authentic का synonym है, उसके बाद देखिए, genuine भी क्या है आपका authentic का synonym है, factual factual मतलब जो original, ये भी आपका synonym है, तो आपका false आपका answer हो जाएगा 21 number में देखिए, idiom सम्मंदित question है, और तद हिंदी में जिसको बोलता है, मोहबरा, तो देखिए the work like a dog work like a dog का मतलब होता है, जैसे कोई कुटा या कोई dog क्या होता है, देखिएगा कोई चीज को करता है, तो बहुत महनत के साथ करता है तो work like a dog का आर्थ होता है कि बहुत महनत ही होना तो इसका जो option हो जाएगा to work very hard जो option a है आपका work very hard आपका answer हो जाएगा 22 number question देखिए, ये क्या है idiom सम्मंदित question है बोल रहा है कि to be in the driving seat to be in the driving seat का जो मतलब होता है, मतलब आपने क्या है मतलब कोई काम को आपने देखिए driving seat का मतलब होता है कोई काम को खुद से करना मतलब दूसरा कोई subordinate का उपर believe ना करना और थत अपना control में रखना तो uncount travel तो होगा नहीं option b जो है आपका in control ये क्या होता है आपका सही answer है ठीक है, तो ये आपका option इसका भी 23 number question का देखिए 23 number question का one word पूछे है तो one word क्या पूछे है बोल रहा है government by the by a few people जो है आपको बोलता है oligarki को बोलता है government by the few people democracy क्या बोलता है जैसे by the people for the people उसको बोलता है democracy aristocracy बोलता है जैसे कोई जाएगा पे धनी आदमी कुछ धनी आदमी का धनी भी नहीं है मतलब जैसे अच्छा society का जो government बनता है उसको बोलता है aristocracy ठीक है उसके बाद 24 number में देखिए क्या है one word का question है बोल रहा है कि one who speak two language और तब कोई ऐसा आदमी जो दो language में बात कर सकता है तो उसको बोलता है bilingual जो option B आपका answer हो जाएगा ठीक है उसके बाद देखिए 25 number question में जाएंगे ये भी one word सम्बंदित question है बोल रहा है one who can read and write मतलब ऐसा कोई आदमी है जो पर लिख सकता है तो उसको क्या बोलता है literate option A आपका answer हो जाएगा अभी देखिए 26 number में आपका जीके सम्बंदित question है बोल रहा है राजा रामोन राय मतलब किसका संस्थापक थे और नीचे चार option दिया इसमें कौन सा राजा रामोन ने संस्थापना किया था तो देखिए जो बम्मर समाज जो थे इसमें जो election का बारे में बताया गया था ठीक है जो केंद्रे में और स्टेट में election का बारे में बात हुआ था ठीक है अभी देखिए ये आपके लिए important question है कि previous year से ये question आया था कि दिल्ली चलो का नारा किस ने दिया था तो दिल्ली चलो का नारा जो दिया था ये आपका दिया था नेताजी सुवास्चंद बोस ने तो आपका option C आपका answer हो गया ठीक है उसके बाद देखिए उसके बाद आपका जो question है आपका 29 number question है बोल रहा है www.w.w. जो 3w होता है जो internet में search करता है वो क्या उसका full from क्या है तो उसका जो full from है world wide wide wave जो आपका option B में है ये आपका सही answer है ठीक है उसके बाद देखिए ये बोल रहा है one के भी is equal to मतलब एक के भी बराबर होता है एक के भी आपका बराबर होता है आपका जो 1024 byte का बराबर होता है जो आपका option B आपका सही answer है ठीक है उसके बाद देखिए ये आपका 31 number question है 31 number question बोल रहा है कि भारतिया राष्टिया कंग्रेस की पहली महिला अध्यक्स कौन है तो पहली महिला अध्यक्स बोलेगा तो आपका एनिवे संत होगा मगर इस उसरीमें option में होता सोरज्टिया नाइनट और इसमें बोल दिया होता कि भारतिया ।यक्स पूर्ण सराज की आपना लख्श्र Southern किया था तो यह आपका 1929 आपका जो आप्सेन भी है आपका एंसर हो जाएगा अभी देखिए थार्टी फाइब कुनामर क्वेश्चन क्या है एलसीम समंधित कोश्चन है इसमें बोल रहा है कि जैसे 24 30 40 और 60 इसमें से आपका कौन सा आपका लगुत्तम समाबर्तक होगा और जो आपका लासा कौन सा होगा तो देखिए इसको करने के लिए क्या है पहले इसको आप कारते जाए है लास्ट में जब तक वान नहीं आता है उसके बाद सबको गुना कर लेना है मगर जब इसमें ऑप्सेन में है तो हम एक चीज देख सकते है देखिए 60 एक ऐसा वाड है क कि 60 में ये खुझ से कट जाएगा 30 भी कट जाएगा मगर ये दो नहीं कटेगा तो आपका 60 एंसर नहीं होगा बाकि ये नौन अप देखिए आभी हम इसको एंसर नहीं देंगे तो आपका ऑप्सेन सी कट गया मतलब हम आप ऑप्सेन से करेंगे तो अभी 140 में आप 60 को देंगे तो कट जाएगा तो हमको पता लग गया कि हमारा एंसर अप्सेन एह होगा ठीक है उसके बाद देखिए 25 नंबर में आपको बोलाई HCF जैसे मैं आपको बताताओ कि HCF करने का जो असन तरीका सबसे पहले जो संख्या दिया हुआ है उसमें धूंडिए कौन दो संख का बीच का डिफारेंस कम है तो इसमें देखिए 24 न 30 में बीच का डिफारेंस 6 है तो आप देखिए 6 से क्या ये तीनों को काट सकता है 6 में ये कट जाएगा ये कट जाएगा मगर ये 6 से नहीं कटेगा तो आपको 6 से दुबारा तोड़ना है क्या तोड़ना है देखिए 2 और 30 से तोड़ीये सीने अर्फ होता है की बड़ा से परसे गार देखेंगे देखिए 20 से हम कट vaak ऑसब 디र्ट जाएंगा तो आपका आपका जर्श्चनदeg ص duż अपका क्या है यह आपका कॉष्चन अपनित question है तो इसको करने का तरीका कैसा है इसको करने का तरीका साइद आप लोग को basic को सबको पता है तो देखिए basic को नहीं पता होगा तो आपको क्या करना है सबसे पहले आपको लिखिना है ये a is to b कितना है देखिए a is to b आपका है 7 is to 9 और B is to C कितना है आपका 5 is to 7 इसको करने का पॉससे उल्टा N उल्टा N का मतलब देखिए A, B, C आपका निकल जाएगा उल्टा N करने से पहले 5 से 7 को गुना करेंगे तो हमारा 35 आजाएगा 5 से 9 को गुना करेंगे तो 45 आजाएगा तो B हो गया और 7 से 9 का गुना करेंगे तो आपका 63 आजाएगा तो देखिए 35 is to 45 is to 63 कहाँ पे है तो 35, 45 और 63 आपसेन A में है तो आपका आपसेन A एंसर हो जाएगा ठीके आभी देखिए 37 नमबर कुश्चन क्या बोल रहा है सेम आपको कुश्चन दिये इसमें तीनों को नहीं पूछे A is to B को पूछे जब तीनों को निकलना है तो उस तरीका से निकल सकते है इसमें भी उस तरीका से निकल सकते है मगर मैं इसको एक आसान तरीका समझाऊंगा यह A is to B का आर्थ होता है कि हमने क्या करेंगे हमको क्या करना है 7 is to 9 A is to C को निकलना है तो क्या निकलना है यह 7 is to 9 करिये और comprendra 15 is to 7 करिये ठीके उसके बाद क्या है opposite opposite में cut दीजिए इस opposite से this opposite को cut दीजिए और इससे क्या करिये 3 से cut एगा तो 3 आ गया इसमें 5 आ गया तो दीखे तो आपका A कितना बैठ गया, 5 और B C कितना बैठ गया, 3 बैठ गया, तो कितना आपका 5 is to 3 आपका क्या है, option एंसर हो जाएगा, और फास्ट में जो किये थे, ऐसा भी करेंगे, तब भी आपका एंसर आजाएगा, जैसे कैसे, जैसे आपको मैं सिखा है था, उल्टा एं करके, 7, 9 और 15, 7, इसको क्या उल्टा एं करके कर लीजिए, आपका एंसर A ही आएगा, ठीके, तो चलिए, अब 38 नंबर question में देखिए, 38 नंबर question क्या है, ये question को आपको बहुत सारा आदमी बहुत सारा process बताएगा, मगर मेरा process पूरा अलग है, सबसे पहले लिखिए 30% A, देखि देखिए, percent से percent को काट दीजिए, सुन्यो से सुन्यो को काट दीजिए, तो आपको क्या इसमें निचे आगया, 3 A, समान 4 B, समान 2 C, अभी क्या करना है, A को जब निकलेंगे तो A को हम नहीं गुना करेंगे, ठीक है, तो A के क्या करेंगे, तब हम इस दोनों को गुना तो 4 दूगने कितना हो जाएगा? 8, तो यह आपका A हो गया, is 2, उसके बाद जैसा ही B को करेंगे, तो B को गुना नहीं करेंगे, इस दोनों को गुना करेंगे, 3 दूगने 6 हो गया, तो B आपका 6 हो गया, और C को निकालेंगे, तो C को गुना नहीं करेंगे, इस दोनों को तो देखिए, 4 is to 3 is to 6 option B में है, ठीक है, अभी देखिए, उसके बार 39 बाला question, ये बाला question आपका answer क्या होता है, सुनिए, ये बाला question answer कैसे होता है, जैसे देखिए, 1 is to 2 A, 1 is to 3 B, 1 is to 4 C जब रहेगा न, तो आपको कुछ नहीं करना, A is to B, मतलब नीचे बाला जितना है, उस C को A is to B is to C होगा, इस चीज़ को ध्यार रखिएगा, तो 2 is to 3 is to 4 आपका option A answer हो जाएगा, ठीक है, अभी देखिए, 40 number question क्या है, 40 number question जैसे मैं आपको समझाया था, जैसे percentage वाला question को समझाया था, उसी तरीका से खुद से इसको करिए, जब इसको निकालेंगे तो इन दोनो को गुना करेंगे, जब इनको निकालेंगे तो इन दोनों को गुना करेंगे, जब इनको निकालेंगे तो इन दोनों को गुना करेंगे, और आपका answer निकल जाएगा, तो 40 number question खुद से करिएगा, तो आज आपका क्या है, पूरा question को कर लिए, आपको कैसे लगा, ठीक है हमारा देखिए मुस्किल से 31 मिनिट में पूरा कोश्चन खतम हो गया ठीक है ओ भी आपके साथ में बात किया बीच में तोड़ा डिस्टाब भी हुआ तो आप समझ सकते हैं कि आपको कोश्चन को पता होगा तो आप आराम से कर सकते हैं तो जो भी केंडरेट अभी भी हमारे साथ में पेड कोर्स में नहीं जुड़े है बढ़िया से ASI में LDC में सिलेक्स से लेना चाता है आपने कांदे में स्टार देखना चाते है तो आपको मैं यह नहीं बोलूँगा आप 250 रुपिया मेरे को पता है आप लोग के लिए ज्यादा नहीं है तो आभी भी हेज पूलूच से जाँ से लिए।